नमस्कार दोस्तों, मैं संतोष पटेल स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel digital Bhandar पर। आज की वीडियो में हम CPCT exam के लिए और सभी प्रकार के कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए Computer से संबंधित 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को समझने वाले हैं। यदि आप CPCT exam के लिए तैयारी कर रहे हैं या आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए Computer से संबंधित इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को तैयार करना चाहते हैं तो आप हमारी वीडियोस के माध्यम से Computer से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को तैयार कर सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं आज की इस वीडियो का। देखते हैं आज का हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, लाइन प्रिंट टर्मिनल ब्लैंक से रिलेटेड है। लाइन प्रिंट टर्मिनल ब्लैंक से रिलेटेड है। हमें एक नाम दिया गया है लाइन प्रिंट टर्मिनल और हमसे पूछा गया है यह किससे संबंधित है। जो लाइन प्रिंट टर्मिनल है इसे शॉर्ट में एलपीटी कहा जाता है। एलपीटी, एलपीटी का फुल फॉर्म होता है लाइन प्रिंट टर्मिनल, जो कि Computer सिस्टम का एक पोर्ट है, एक पोर्ट है जो कि जनरली प्रिंटर के साथ उपयोग किया जाता है। एलपीटी एक पोर्ट होता है जिसे लाइन प्रिंट टर्मिनल कहा जाता है। यह पोर्ट प्रिंटर के साथ यूज किया जाता है और एलपीटी पोर्ट को पैरेलल पोर्ट भी कहा जाता है। पैरेलल पोर्ट जो कि एक बड़ी साइज का पोर्ट होता है, जनरली प्रिंटर के साथ यूज किया जाता है। तो एलपीटी जिसका फुल फॉर्म होता है लाइन प्रिंट टर्मिनल, यह एक पोर्ट होता है जो कि प्रिंटर के साथ यूज किया जाता है जनरली और इसे पैरेलल पोर्ट भी कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number B, line print terminal parallel port से रिलेटेड होता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, कौन सा प्रोटोकॉल एक नेटवर्क पर डेटा ट्रांसमिशन को कंट्रोल करता है? कौन सा प्रोटोकॉल एक नेटवर्क पर डेटा ट्रांसमिशन को कंट्रोल करता है? यह क्वेश्चन Computer नेटवर्क से पूछा गया है कि नेटवर्क में डेटा ट्रांसमिशन को कंट्रोल करने के लिए कौन सा प्रोटोकॉल यूज किया जाता है। प्रोटोकॉल क्या होता है? प्रोटोकॉल होते हैं set of rules, multiple rules के कलेक्शन को प्रोटोकॉल कहा जाता है। नेटवर्क में प्रॉपरली कम्युनिकेशन करने के लिए मल्टीपल टाइप के प्रोटोकॉल यूज किए जाते हैं। हमसे पूछा गया है कौन सा प्रोटोकॉल नेटवर्क पर डेटा ट्रांसमिशन को कंट्रोल करता है, वह होता है टीसीपी प्रोटोकॉल। टीसीपी, टीसीपी का फुल फॉर्म क्या होता है? Transmission control protocol. Transmission control protocol, इसका नाम ही है टीसीपी, ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल। तो नेटवर्क में जो ट्रांसमिशन होता है, सूचनाओं का आदान प्रदान होता है, उसको कंट्रोल करता है कौन सा प्रोटोकॉल? टीसीपी। और टीसीपी का फुल फॉर्म क्या होता है?
Transmission control protocol. तो इस क्वेश्चन का आंसर तो है ऑप्शन नंबर डी। यहां पर आपको तीन क्वेश्चन और तैयार करने हैं। एफटीपी का फुल फॉर्म क्या होता है? File transfer protocol, file transfer protocol. SMTP का फुल फॉर्म क्या होता है? Simple mail transfer protocol, simple mail transfer protocol. ICMP का फुल फॉर्म क्या होता है? Internet control message protocol, internet control message protocol. तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number D. TCP protocol network पर डेटा ट्रांसमिशन को कंट्रोल करता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस लिस्ट का नाम क्या है जो वेब पेजेस के यूआरएल और पास्ट में खोले गए यूआरएल्स को स्टोर करती है? उस लिस्ट का नाम क्या है जो वेब पेजेस के यूआरएल, यूआरएल मतलब यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर मतलब कि एड्रेस, और पास्ट में खोले गए यूआरएल्स को स्टोर करती है। यह क्वेश्चन इंटरनेट से संबंधित है। उस लिस्ट का नाम क्या है जो वेब पेजेस के यूआरएल्स, यूआरएल्स मतलब यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, किसी वेबसाइट का एड्रेस, किसी वेबसाइट का पता, और पास्ट में खोले गए यूआरएल्स को स्टोर करती है। जब आप इंटरनेट पर कोई वेब पेज ओपन करते हो, कोई वेबसाइट ओपन करते हो, तो उसकी डिटेल आपके वेब ब्राउजर में एक लिस्ट में स्टोर होती जाती है। उस लिस्ट का नाम क्या है? आप अपने Computer पर, मोबाइल पर, लैपटॉप पर जो जो वेबसाइट ओपन करते हो, जो जो वेब पेज ओपन करते हो, उनका यूआरएल मतलब उनका एड्रेस एक लिस्ट में स्टोर हो जाता है। उस लिस्ट को कहा जाता है हिस्ट्री लिस्ट। हिस्ट्री लिस्ट क्या होती है? आपके द्वारा किसी ब्राउजर पर कौन-कौन से वेब पेज, कौन-कौन सी वेबसाइट ओपन की गई हैं, उनके यूआरएल हिस्ट्री लिस्ट में स्टोर हो जाते हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C, history list में ओपन किए गए वेब पेज और उनके यूआरएल की इंफॉर्मेशन स्टोर होती है। यहां पर आपको एक और क्वेश्चन तैयार करना है। यदि हमें ब्राउजर में हिस्ट्री लिस्ट को ओपन करना है तो शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस एच। यदि हमें वेब ब्राउजर में हिस्ट्री लिस्ट को ओपन करना है तो शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस एच। तो हिस्ट्री लिस्ट एक ऐसी लिस्ट होती है जो हमारे द्वारा ओपन किए गए सभी प्रकार के वेब पेजेस के यूआरएल को स्टोर करती है। और हिस्ट्री लिस्ट को ओपन करने की शॉर्टकट की क्या होती है? कंट्रोल प्लस एच। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेकेंडरी स्टोरेज की तुलना में प्राइमरी स्टोरेज ब्लैंक है। सेकेंडरी स्टोरेज की तुलना में प्राइमरी स्टोरेज ब्लैंक है। यह क्वेश्चन मेमोरी से संबंधित है। सेकेंडरी स्टोरेज की तुलना में प्राइमरी स्टोरेज ब्लैंक है। सेकेंडरी स्टोरेज कौन सी होती हैं? जो कि डायरेक्ट सीपीयू से कनेक्ट नहीं होती हैं, जबकि प्राइमरी स्टोरेज या प्राइमरी मेमोरी कौन सी होती है? जो कि डायरेक्ट सीपीयू से कनेक्ट होती है। प्राइमरी मेमोरी वह मेमोरी कहलाती हैं जो डायरेक्ट सीपीयू के कांटेक्ट में होती हैं, जबकि सेकेंडरी मेमोरी डायरेक्ट सीपीयू से कनेक्ट नहीं होती हैं। हमसे पूछा गया है सेकेंडरी स्टोरेज की तुलना में प्राइमरी स्टोरेज ब्लैंक होती हैं। Slow and inexpensive, fast and inexpensive, fast and expensive और स्लो एंड एक्सपेंसिव। तो जो सेकेंडरी स्टोरेज होती है यह स्लो होती है और प्राइमरी स्टोरेज से सस्ती होती है, जबकि प्राइमरी स्टोरेज मतलब जो प्राइमरी मेमोरी होती हैं यह फास्ट होती हैं और कॉस्टली होती हैं, महंगी होती हैं। मतलब इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option number C, secondary storage की तुलना में जो प्राइमरी स्टोरेज होती है वह फास्ट होती है और एक्सपेंसिव होती है। फास्ट मतलब तेज और एक्सपेंसिव मतलब महंगी होती हैं। जो प्राइमरी मेमोरी होती हैं उनकी स्पीड फास्ट होती है और इनकी कॉस्ट अधिक होती है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C, secondary storage की तुलना में प्राइमरी स्टोरेज फास्ट और एक्सपेंसिव होती हैं, मतलब तेज और महंगी होती हैं। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस नेटवर्क में सभी कंप्यूटर्स को समान माना जाता है और कोई सेंट्रल अथॉरिटी शेयर नहीं किया जाता है? निम्नलिखित में से किस नेटवर्क में सभी कंप्यूटर्स को समान माना जाता है और कोई सेंट्रल अथॉरिटी शेयर नहीं किया जाता है? यह क्वेश्चन Computer नेटवर्क से पूछा गया है कि ऐसा नेटवर्क कौन सा होता है जिसमें सभी कंप्यूटर्स को एक समान माना जाता है और कंप्लीट नेटवर्क की कोई सेंट्रल अथॉरिटी के द्वारा कंट्रोलिंग या शेयरिंग नहीं की जाती है। उस नेटवर्क को कहते हैं peer to peer network. Peer to peer network कौन सा नेटवर्क है? इस नेटवर्क में सभी Computer क्लाइंट भी होते हैं और सर्वर भी होते हैं, मतलब एक Computer दूसरे Computer पर डिपेंड नहीं होता है। इस नेटवर्क का प्रत्येक Computer क्लाइंट और सर्वर दोनों की वर्किंग करता है, मतलब एक Computer दूसरे Computer पर डिपेंड नहीं होता है। तो पीयर टू पीयर एक ऐसा नेटवर्क होता है जिसमें सभी कंप्यूटर्स को एक समान माना जाता है। यहां पर कोई क्लाइंट और सर्वर नहीं होता है, प्रत्येक Computer क्लाइंट भी होता है और सर्वर भी होता है, किसी दूसरे Computer पर डिपेंड नहीं होता है। जबकि एक नेटवर्क होता है क्लाइंट सर्वर नेटवर्क या क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर, जिसमें एक सर्वर होता है और मल्टीपल क्लाइंट होते हैं। सभी क्लाइंट को सर्वर से कनेक्ट किया जाता है। सर्वर कंप्लीट नेटवर्क की कंट्रोलिंग करता है। सर्वर सभी क्लाइंट को रिसोर्स उपलब्ध कराता है। यदि सर्वर को हम कंट्रोल करें तो सभी क्लाइंट को कंट्रोल कर सकते हैं, क्योंकि यहां पर एक सेंट्रल कंट्रोलिंग होती है। सर्वर के द्वारा कंप्लीट नेटवर्क को कंट्रोल किया जा सकता है, वह कहलाता है क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर। जबकि एक होता है पीयर टू पीयर नेटवर्क, जिसमें नेटवर्क के सभी Computer एक समान होते हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number A, peer to peer network. देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक डॉक्यूमेंट में एंड नोट इंसर्ट करने के लिए कौन सी शॉर्टकट की का प्रयोग किया जाता है? एक डॉक्यूमेंट में एंड नोट इंसर्ट करने के लिए कौन सी शॉर्टकट की का प्रयोग किया जाता है? यह क्वेश्चन एमएस वर्ड से पूछा गया है। यदि हमें अपने डॉक्यूमेंट में एंड नोट इंसर्ट करना है तो हम कौन सी शॉर्टकट की का प्रयोग करेंगे? यहां पर आपको दो तीन क्वेश्चन तैयार करने मिलेंगे। एक होता है एंड नोट और एक होता है फुट नोट। एक होता है एंड नोट और एक होता है फुट नोट। आपको दोनों को समझना है। जो फुट नोट होता है यह पेज की एंडिंग में ऐड होता है। जो फुटनोट होता है यह पेज की एंडिंग में बॉटम में ऐड होता है, जबकि एंड नोट आपकी जो फाइल होगी फाइल के एंडिंग में ऐड होता है। फॉर एग्जाम्पल आपकी फाइल में तीन पेज हैं और आपने उस फाइल में एंड नोट इंसर्ट किया है, तो एंड नोट ऑटोमेटिक कहां इंसर्ट होता है? फाइल के एंडिंग में, मतलब लास्ट पेज पर नीचे। जबकि फुटनोट कहां इंसर्ट होता है? जिस पेज पर आप फुटनोट लगाएंगे उस पेज के बॉटम में। तो फुटनोट ऐड होता है पेज के बॉटम में, जबकि एंड नोट ऐड होता है कंप्लीट फाइल के बॉटम में, मतलब लास्ट में। एंड नोट और फुटनोट हमारे डॉक्यूमेंट में यूज होने वाले टेक्स्ट से रिलेटेड किसी एडिशनल इंफॉर्मेशन को ऐड करने के लिए यूज किए जाते हैं। हमने अपनी फाइल में, अपने डॉक्यूमेंट में जो भी टेक्स्ट, जो भी वर्ड टाइप करे हैं उनसे रिलेटेड यदि हमें कोई एडिशनल इंफॉर्मेशन शो करनी है तो हम एंड नोट और फुटनोट का यूज कर सकते हैं। यह दोनों ऑप्शन रेफरेंस टैब में प्राप्त होते हैं। रेफरेंस टैब में एमएस वर्ड के अंदर रेफरेंस टैब में एंड नोट और फुटनोट ऑप्शन प्राप्त होते हैं। हमसे पूछी गई है एंड नोट की शॉर्टकट की, वह होती है alt control D. Alt control D end note की शॉर्टकट की होती है, जबकि फुटनोट की शॉर्टकट की होती है alt control F. Alt control F footnote की शॉर्टकट की है, alt control D end note की शॉर्टकट की है। यह दोनों ऑप्शन रेफरेंस टैब में प्राप्त होते हैं। फुटनोट इंसर्ट होता है पेज के बॉटम में, जबकि एंड नोट इंसर्ट होता है कंप्लीट फाइल की एंडिंग में। तो इस क्वेश्चन के साथ हमने चार पांच क्वेश्चन समझे। इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर सी। एक डॉक्यूमेंट में एंड नोट इंसर्ट करने के लिए Alt control D shortcut key का प्रयोग किया जाता है। हम इन सभी ऑप्शन को एमएस वर्ड पर प्रैक्टिकली देखने वाले हैं। चलते हैं एमएस वर्ड पर। यह हमारा एमएस वर्ड सॉफ्टवेयर है। यहां पर यदि हमें एंड नोट और फुट नोट को ऐड करना है तो हमें रेफरेंस टैब को यूज करना होता है। रेफरेंस टैब, यहां पर एक ऑप्शन होता है इंसर्ट फुट नोट, जिसकी शॉर्टकट की क्या है, alt control F. Alt control F. एक ऑप्शन होता है इंसर्ट एंड नोट, जिसकी शॉर्टकट की होती है alt control D. Alt control D. End note complete file की एंडिंग में इंसर्ट होता है, जबकि फुट नोट पेज के बॉटम में इंसर्ट होता है। इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर सी। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस ईयर बीएसएनएल ने भारत में पब्लिक इंटरनेट का उपयोग प्रारंभ किया था? किस ईयर बीएसएनएल ने भारत में पब्लिक इंटरनेट का उपयोग प्रारंभ किया था? यहां पर भी आपको दो तीन क्वेश्चन तैयार करने हैं। हमसे पूछा गया है किस ईयर बीएसएनएल ने भारत में पब्लिक इंटरनेट का उपयोग प्रारंभ किया था। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है इंडिया में या भारत में किस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, किस कंपनी के द्वारा पब्लिक इंटरनेट की शुरुआत की गई, तो आंसर होगा बीएसएनएल। बीएसएनएल के द्वारा इंडिया में पब्लिक इंटरनेट की शुरुआत की गई। कब की गई थी? 1995 में। 1995 से इंडिया में बीएसएनएल कंपनी के द्वारा पब्लिक इंटरनेट का प्रारंभ किया गया। और बीएसएनएल का फुल फॉर्म होता है विदेश संचार निगम लिमिटेड, विदेश संचार निगम लिमिटेड। तो यहां पर हमने तीन क्वेश्चन तैयार करे। इंडिया में पब्लिक इंटरनेट की स्टार्टिंग किस कंपनी ने करी? बीएसएनएल ने। बीएसएनएल का फुल फॉर्म क्या होता है? विदेश संचार निगम लिमिटेड। और कब किया गया था पब्लिक इंटरनेट स्टार्ट? 1995 में। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्लैंक को सिस्टम कैबिनेट कहा जाता है। ब्लैंक को सिस्टम कैबिनेट कहा जाता है। ब्लैंक को सिस्टम कैबिनेट कहा जाता है। Computer में कैबिनेट किसे कहा जाता है? इनपुट डिवाइस को, आउटपुट डिवाइस को, डेस्कटॉप को या सिस्टम यूनिट को? तो आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर डी। हमारे Computer की जो सिस्टम यूनिट होती है, सिस्टम यूनिट मतलब एक कंटेनर, एक बॉक्स जिसके अंदर motherboard, hard disk, power supply, RAM, CPU सभी प्रकार के कंपोनेंट रखे जाते हैं, कनेक्ट किए जाते हैं। उस बॉक्स को सिस्टम यूनिट या कैबिनेट कहा जाता है। सिस्टम यूनिट का मतलब क्या है? एक कंटेनर, एक बॉक्स जिसके अंदर Computer सिस्टम में यूज होने वाले सभी हार्डवेयर पार्ट्स को आपस में कनेक्ट किया जाता है, जिसके अंदर मदरबोर्ड होती है, मदरबोर्ड से हार्ड डिस्क को कनेक्ट किया जाता है, पावर सप्लाई को कनेक्ट किया जाता है, मदरबोर्ड में प्रोसेसर या सीपीयू लगाया जाता है, रैम लगाई जाती है, उसे कहते हैं हम सिस्टम यूनिट या कैबिनेट। कैबिनेट या सिस्टम यूनिट एक कंटेनर का वर्क करता है जिसके अंदर Computer सिस्टम से रिलेटेड कई प्रकार की डिवाइस को आपस में कनेक्ट किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number D, system unit cabinet कहलाता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्लैंक टेक्स्ट को एक डॉक्यूमेंट में लेफ्ट और राइट मार्जिन को एक साथ लाइन अप कर देता है। ब्लैंक टेक्स्ट को एक डॉक्यूमेंट में लेफ्ट और राइट मार्जिन को एक साथ लाइन अप कर देता है। यह क्वेश्चन अलाइनमेंट से संबंधित पूछा गया है। अलाइनमेंट से संबंधित हमसे क्वेश्चन पूछा गया है, ब्लैंक टेक्स्ट को एक डॉक्यूमेंट में लेफ्ट और राइट मार्जिन को एक साथ लाइन अप कर देता है। यह क्वेश्चन अलाइनमेंट से पूछा गया है। ऐसा कौन सा अलाइनमेंट होता है जो एक साथ लेफ्ट साइड से और राइट साइड से हमारे टेक्स्ट को लाइन अप कर देता है? एक साथ लेफ्ट से भी अरेंज करेगा मैटर को, टेक्स्ट को, और राइट से भी करेगा, वह कहलाता है जस्टिफाई अलाइनमेंट। जस्टिफाई अलाइनमेंट एक ऐसा अलाइनमेंट होता है जिससे हमारा टेक्स्ट लेफ्ट साइड से और राइट साइड से एक साथ लाइन अप हो जाता है, हमारा पैराग्राफ या टेक्स्ट व्यवस्थित दिखाया जाता है। किस अलाइनमेंट के द्वारा? जस्टिफाई अलाइनमेंट के द्वारा। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि Computer सिस्टम में टेक्स्ट के कितने अलाइनमेंट होते हैं, तो टेक्स्ट के अलाइनमेंट होते हैं चार। लेफ्ट अलाइनमेंट जिसकी शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस एल, दूसरा होता राइट अलाइनमेंट, शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस आर, तीसरा है जस्टिफाई अलाइनमेंट, शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस जे, चौथा है सेंटर अलाइनमेंट, शॉर्टकट की होती है control plus E. Control plus E centre alignment की शॉर्टकट की होती है। जब आप लेफ्ट अलाइनमेंट को सेट करेंगे तो आपका टेक्स्ट लेफ्ट साइड से लाइन अप होगा, आप राइट अलाइनमेंट को यूज करेंगे तो टेक्स्ट राइट साइड से लाइन अप होगा, सेंटर अलाइनमेंट का यूज करेंगे तो टेक्स्ट हमारा सेंटर से लाइन अप होगा। लेकिन यदि आप जस्टिफाई अलाइनमेंट सेट करते हैं तो हमारा टेक्स्ट लेफ्ट और राइट दोनों साइड से लाइन अप कर दिया जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। हम इन सभी ऑप्शन को एमएस वर्ड पर प्रैक्टिकली समझने वाले हैं, तो चलते हैं एमएस वर्ड सॉफ्टवेयर पर। आप देख सकते हैं यहां पर हमने एमएस वर्ड में कुछ पैराग्राफ टाइप किए हैं। बाय डिफॉल्ट जो अलाइनमेंट होता है बाय डिफॉल्ट वह होता है लेफ्ट अलाइनमेंट। एमएस वर्ड में टेक्स्ट का डिफॉल्ट अलाइनमेंट कौन सा होता है? लेफ्ट। आप देख सकते हैं हमारे सभी पैराग्राफ लेफ्ट साइड से लाइन अप किए गए हैं, आपको बिल्कुल एक ही डायरेक्शन में दिखाई जाएंगी सभी लाइन। लेकिन राइट साइड पर आप देख सकते हैं कोई लाइन हमारी पहले फिनिश हो गई है, कोई लाइन बाद में फिनिश की गई है, मतलब राइट साइड पर हमारा टेक्स्ट लाइन अप नहीं है।
अभी हमारे पहले पैराग्राफ पर लेफ्ट अलाइनमेंट है। अब हम दूसरे पैराग्राफ को सिलेक्ट करके इस पर राइट अलाइनमेंट सेट करने वाले हैं। आप देख सकते हैं अब राइट साइड से इस पैराग्राफ की सभी लाइन को लाइन अप कर दिया गया है। पहले पैराग्राफ पर कौन सा अलाइनमेंट है? लेफ्ट। आप इसको देख सकते हैं लेफ्ट साइड से लाइन अप है। राइट अलाइनमेंट में हमारा पैराग्राफ राइट साइड से अलाइनमेंट हो गया, राइट साइड से लाइन अप हो गया। इसी प्रकार से एक होता है सेंटर अलाइनमेंट, जिसमें हमारे पैराग्राफ को सेंटर से लाइन अप किया जाता है, सेंटर से। और लास्ट होता है जस्टिफाई अलाइनमेंट। जस्टिफाई मतलब लेफ्ट और राइट दोनों साइड से हमारे टेक्स्ट को लाइन अप कर दिया जाता है। तो ऐसा अलाइनमेंट जो टेक्स्ट को लेफ्ट और राइट दोनों साइड से लाइन अप करता है वह कहलाता है जस्टिफाई अलाइनमेंट। शॉर्टकट की क्या होती है इसकी? कंट्रोल प्लस जे। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है ब्लैंक अन्य डेटा के बारे में जानकारी प्रदान करता है। ब्लैंक अन्य डेटा के बारे में जानकारी प्रदान करता है। हमसे क्वेश्चन पूछा गया है कि दिए गए ऑप्शन में से कौन अन्य डेटा के बारे में जानकारी प्रदान करता है। इसे डेटा अबाउट डेटा भी कहा जाता है। डेटा अबाउट डेटा कहलाता है meta data. Meta data meta data किसी डेटा से संबंधित डेटा होता है। किसी डेटा से संबंधित डेटा को क्या कहा जाता है? मेटा डेटा, जिसे डेटा अबाउट डेटा भी कहते हैं। और मेटा डेटा अन्य डेटा के बारे में जानकारी प्रदान करता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? Option number A, meta data. लेकिन मेटा डेटा होता क्या है? फॉर एग्जाम्पल, आपने एक फाइल बनाई, इस फाइल के अंदर आपने अपना कोई डेटा रखा, फाइल के अंदर आपने अपना कोई इंपॉर्टेंट डेटा टाइप किया है, लेकिन जब आप यह फाइल सेव करेंगे तो आप इस फाइल का एक नाम देंगे, इस फाइल का एक अपना एक्सटेंशन होगा, इस फाइल को बनाने की एक डेट होगी, यह फाइल किस टाइम पर बनाई गई वह टाइम होगा, इस फाइल को किस यूजर ने बनाया उस ऑथर का नाम होगा, इस फाइल की कितनी मेमोरी साइज है यह इंफॉर्मेशन होगी। तो फाइल के अंदर तो आपका डेटा है, लेकिन इस फाइल से संबंधित यह जो डेटा है इसे कहा जाता है मेटा डेटा। मतलब डेटा से संबंधित डेटा को क्या कहते हैं? मेटा डेटा। और मेटा डेटा अन्य डेटा के बारे में जानकारी प्रदान करता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number A, meta data अन्य डेटा के बारे में जानकारी प्रदान करता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसे फादर ऑफ ईमेल कहा जाता है? निम्न में से किसे फादर ऑफ ईमेल कहा जाता है? यह क्वेश्चन हमने CPCT के पुराने पेपर से ही सिलेक्ट किया है। निम्न में से किसे फादर ऑफ ईमेल कहा जाता है? और यदि आप हमारे प्रीवियस वीडियोस को देख रहे हैं तो आपको इस क्वेश्चन का आंसर जरूर पता होगा। हमसे पूछा गया है निम्न में से किसे फादर ऑफ ईमेल कहा जाता है। यहां पर आपको तीन क्वेश्चन तैयार करने हैं। ईमेल का फुल फॉर्म क्या होता है? ईमेल का फुल फॉर्म होता है electronic mail. Electronic mail. Father of email Ray Tomlinson को कहा जाता है, रे टॉमलिंसन को, क्योंकि इन्होंने 1971 में पहला ईमेल सेंड किया था। 1971 में पहला ईमेल रे टॉमलिंसन ने सेंड किया था, इसलिए इन्हें फादर ऑफ ईमेल कहा जाता है। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है ईमेल का फुल फॉर्म क्या है? Electronic mail. पहला ईमेल कब सेंड किया गया था? 1971 में। पहला ईमेल किसने सेंड किया था? रे टॉमलिंसन ने, इसलिए इन्हें फादर ऑफ ईमेल भी कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number A, father of email Ray Tomlinson को कहा जाता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है नेटस्केप नेविगेटर एक प्रकार का ब्लैंक है। नेटस्केप नेविगेटर एक प्रकार का ब्लैंक है। हमसे क्वेश्चन पूछा गया है नेटस्केप नेविगेटर एक प्रकार का क्या होता है? Web browser, URL, email server या एंटीवायरस। तो नेटस्केप नेविगेटर एक वेब ब्राउजर होता है। वेब ब्राउजर, वेब ब्राउजर क्या होता है? वेब ब्राउजर एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है जो कि किसी वेब पेज या वेबसाइट को ओपन करने के लिए उपयोग किया जाता है। यदि हमें किसी वेब पेज को या किसी वेबसाइट को ओपन करना है तो वेब ब्राउजर की आवश्यकता होती है, जैसे कि Google Chrome, Mozilla Firefox, Opera Mini, Internet Explorer, Netscape Navigator, यह सभी वेब ब्राउजर के एग्जाम्पल होते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option number A, Netscape Navigator एक प्रकार का वेब ब्राउजर है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में कैलकुलेशन किसके द्वारा किया जाता है? माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में कैलकुलेशन किसके द्वारा किया जाता है? क्वेश्चन एक्सेल से पूछा गया है। यदि हमें एमएस एक्सेल में कैलकुलेशन करना है, गणनाएं करनी है, तो किसके द्वारा कर सकते हैं? रेफरेंस के द्वारा, फॉर्मूला के द्वारा, आर्ग्यूमेंट के द्वारा या स्पेशल कैरेक्टर के द्वारा। तो एमएस एक्सेल में यदि हमें कोई भी कैलकुलेशन करना है तो हम फॉर्मूला या फंक्शन का यूज करते हैं। फॉर्मूला या फंक्शन के द्वारा एमएस एक्सेल में कई प्रकार के कैलकुलेशन किए जा सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number B, Microsoft Excel में कैलकुलेशन के लिए फॉर्मूला का उपयोग किया जाता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी एक प्राइमरी स्टोरेज डिवाइस है? निम्नलिखित में से कौन सी एक प्राइमरी स्टोरेज डिवाइस है? यह क्वेश्चन मेमोरी से संबंधित है। निम्नलिखित में से कौन सी एक प्राइमरी स्टोरेज डिवाइस है? प्राइमरी मेमोरी कौन सी होती है? जो कि डायरेक्ट सीपीयू से कनेक्ट होती हैं, जिनकी स्पीड फास्ट होती है, यह महंगी होती हैं और इनकी स्टोरेज कैपेसिटी कम होती है। प्राइमरी मेमोरी वह मेमोरी कहलाती हैं जो फास्ट स्पीड में वर्क करती हैं, इनकी कैपेसिटी कम होती है और यह महंगी होती हैं और प्राइमरी मेमोरी डायरेक्ट सीपीयू के कांटेक्ट में होती हैं, सीपीयू से कनेक्ट होती हैं। तो यहां पर हमसे पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सी एक प्राइमरी स्टोरेज डिवाइस है? Magnetic tape, RAM, pen drive या यूएसबी। तो यहां पर जो प्राइमरी स्टोरेज डिवाइस है वह है रैम। रैम रैम एक प्राइमरी मेमोरी होती है जिसे मेन मेमोरी भी कहा जाता है। रैम का फुल फॉर्म होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी। रैम एक वोलेटाइल मेमोरी होती है। वोलेटाइल मतलब अस्थाई, जब तक Computer सिस्टम ऑन रहता है तब तक रैम में डेटा स्टोर रहता है, Computer सिस्टम ऑफ होने पर रैम से डेटा डिलीट हो जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा रैम। निम्नलिखित में से रैम एक प्राइमरी स्टोरेज डिवाइस है। इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस विकल्प का चयन करें जो एक Computer मॉनिटर के डिवाइस का प्रकार दर्शाता है। उस विकल्प का चयन करें जो एक Computer मॉनिटर के डिवाइस का प्रकार दर्शाता है। हमें दिए गए ऑप्शन में से उस ऑप्शन को सिलेक्ट करना है जो कि मॉनिटर के टाइप को बताता है कि मॉनिटर किस प्रकार की डिवाइस है। ऑप्शन नंबर ए है सॉफ्टवेयर, ऑप्शन नंबर बी है प्रोसेसिंग, स्टोरेज या आउटपुट। तो जो मॉनिटर है यह एक हार्डवेयर डिवाइस होती है और मॉनिटर एक आउटपुट डिवाइस है। मॉनिटर एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हमें सॉफ्ट कॉपी आउटपुट प्रदान करती है। हमसे क्वेश्चन पूछा गया था उस विकल्प का चयन करें जो एक Computer मॉनिटर के डिवाइस का प्रकार दर्शाता है। तो मॉनिटर तो एक आउटपुट डिवाइस होती है, आउटपुट डिवाइस जो कि हमें सॉफ्ट कॉपी आउटपुट प्रदान करती है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, मॉनिटर एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हमें सॉफ्ट कॉपी आउटपुट प्रदान करती है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉट मैट्रिक्स किसका एक प्रकार है? डॉट मैट्रिक्स किसका एक प्रकार है? हमें एक नाम दिया गया है डॉट मैट्रिक्स और हमसे पूछा गया है यह किसका प्रकार है? डिस्क का, प्रिंटर का, स्कैनर का या बस का? जो डॉट मैट्रिक्स है यह एक प्रिंटर का प्रकार होता है। प्रिंटर का डॉट मैट्रिक्स एक प्रिंटर होता है। प्रिंटर क्या है? प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस है। प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हमें हार्ड कॉपी आउटपुट प्रदान करती है। प्रिंटर की दो कैटेगरी होती हैं, इंपैक्ट प्रिंटर और non impact printer. Impact printer वह प्रिंटर होते हैं जो कि प्रिंटिंग करते समय साउंड अधिक करते हैं, जबकि नॉन इंपैक्ट प्रिंटर प्रिंटिंग करते समय कम साउंड करते हैं। इंपैक्ट प्रिंटर की क्वालिटी लो होती है, जबकि नॉन इंपैक्ट प्रिंटर की क्वालिटी हाई होती है। इंपैक्ट प्रिंटर की स्पीड स्लो होती है, जबकि नॉन इंपैक्ट प्रिंटर की स्पीड फास्ट होती है। जो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर है यह एक इंपैक्ट प्रिंटर होता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option number B, dot matrix एक प्रिंटर का प्रकार है और डॉट मैट्रिक्स एक इंपैक्ट प्रिंटर होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number B, dot matrix एक प्रिंटर का प्रकार है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेस्कटॉप पर डेट एंड टाइम ब्लैंक पर होते हैं। डेस्कटॉप पर डेट एंड टाइम ब्लैंक पर होते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है, डेस्कटॉप पर डेट एंड टाइम हमें कहां पर शो किए जाते हैं? डेस्कटॉप क्या होता है? कंप्यूटर सिस्टम ऑन होने के बाद हमें जो पहली स्क्रीन दिखाई जाती है उसे क्या कहा जाता है? डेस्कटॉप। कंप्यूटर सिस्टम ऑन होने के बाद जो पहली स्क्रीन हमें दिखाई जाती है वह कहलाता है डेस्कटॉप। डेस्कटॉप पे वॉलपेपर होता है, आइकन्स होते हैं, टास्क बार होता है, स्टार्ट बटन होता है। हमसे पूछा गया है डेस्कटॉप पर डेट एंड टाइम ब्लैंक पर होते हैं, तो जो डेट और टाइम है वह टास्क बार पर शो होते हैं। टास्क बार पर डेस्कटॉप स्क्रीन में बॉटम में मतलब सबसे नीचे टास्क बार होता है जिस पर डेट एंड टाइम को शो किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, डेस्कटॉप पर date and time task bar पर शो होता है। इसे हम टास्क बार पर प्रैक्टिकली भी देख सकते हैं। यह हमारे कंप्यूटर सिस्टम का टास्क बार है जिसमें यहां पर राइट बॉटम कॉर्नर में हमें डेट और टाइम शो किया जाता है। तो जो डेट और टाइम होता है वह कहां पर शो होता है? टास्क बार पर। इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सिंबल एमएस एक्सेल में एक नंबर को एक टेक्स्ट के रूप में एंटर करने के लिए प्रयोग किया जाता है? निम्नलिखित में से कौन सा सिंबल एमएस एक्सेल में एक नंबर को एक टेक्स्ट के रूप में एंटर करने के लिए प्रयोग किया जाता है? यह क्वेश्चन एमएस एक्सेल से पूछा गया है। एमएस एक्सेल में यदि हमें किसी नंबर को एक टेक्स्ट के रूप में एंटर करना है तो हम कौन सा सिंबल यूज करेंगे?
एमएस एक्सेल में यदि हमें किसी नंबर को एक टेक्स्ट के रूप में एंटर करना है तो हमें यहां पर सिंगल कोट का उपयोग करना होता है, सिंगल कोट का। जब आप एमएस एक्सेल में किसी नंबर को टाइप करने से पहले सिंगल कोट लगा देते हैं तो उस नंबर को टेक्स्ट के रूप में ट्रीट किया जाता है, मतलब उसे एक टेक्स्ट मान लिया जाता है। एमएस एक्सेल में यदि आप किसी नंबर के आगे एक सिंगल कोट लगा देते हैं तो उसे नंबर नहीं माना जाता, उसे क्या माना जाता है? टेक्स्ट माना जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C. MS Excel में यदि हमें किसी नंबर को एक टेक्स्ट के रूप में एंटर करना होता है तो सिंगल कोट का उपयोग किया जाता है। इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर सी। इसको हम एक्सेल पर प्रैक्टिकली भी देख सकते हैं। चलते हैं एमएस एक्सेल पर। यह एमएस एक्सेल सॉफ्टवेयर है। यदि हम यहां पर कोई नंबर टाइप करते हैं विदाउट सिंगल कोट के तो इसे नंबर माना जाता है। आप देख सकते हैं यह एक नंबर है, हमने एक और नंबर टाइप किया, लेकिन यदि हम किसी नंबर को टाइप करने के पहले एक सिंगल कोट लगा देते हैं, उसके बाद नंबर टाइप करते हैं तो उसे टेक्स्ट माना जाता है। टेक्स्ट। आपको यदि एक्सेल में कोई एक बड़ा नंबर सेल में टाइप करना है, एक्सेल का एक सेल 11 डिजिट तक का नंबर स्टोर करता है, 11 डिजिट तक का। आप यहां पर यदि 11 डिजिट तक का कोई नंबर टाइप करेंगे तो वह कंप्लीट नंबर शो होता है, लेकिन जैसे ही 11 से ज्यादा डिजिट हो जाती हैं तो उसे एक साइंटिफिक नंबर में शो किया जाता है। साइंटिफिक एक्सेल का एक सेल 11 डिजिट तक का नंबर आपको कंप्लीट शो करेगा, लेकिन 11 से ज्यादा डिजिट होने पर उस नंबर को साइंटिफिक वैल्यू में शो किया जाता है। और यदि आपको कंप्लीट नंबर को शो करना है तो आप पहले एक सिंगल कोट लगाएं, फिर आप कितना बड़ा भी नंबर यहां पर टाइप कर सकते हैं, उसको एक टेक्स्ट के रूप में शो किया जाता है। तो एमएस एक्सेल में यदि आपको कोई बड़ा नंबर टाइप करना है और उस कंप्लीट नंबर को शो करना है तो आप उसके आगे एक सिंगल कोट लगा दें, वह एक टेक्स्ट के रूप में आपको शो कर दिया जाता है। तो एमएस एक्सेल में नंबर को टेक्स्ट के रूप में एंटर करने के लिए सिंगल कोट का यूज किया जाता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमएस एक्सेल में सेल कंटेंट को अंडरलाइन करने के लिए ब्लैंक शॉर्टकट की है। एमएस एक्सेल में सेल कंटेंट को अंडरलाइन करने के लिए ब्लैंक शॉर्टकट की है। यह क्वेश्चन भी एक्सेल से पूछा गया है। यदि हमें एक्सेल में किसी सेल के कंटेंट को, सेल के कंटेंट को मतलब सेल में भरे गए डेटा को अंडरलाइन करना है तो हम कौन सी शॉर्टकट की का प्रयोग करेंगे। यहां पर आपको चार पांच क्वेश्चन तैयार करने मिलेंगे। आपने अंडरलाइन करने के लिए एक शॉर्टकट की पड़ी होगी कंट्रोल प्लस यू।
कंट्रोल प्लस यू से तो हम अंडरलाइन कर सकते हैं, लेकिन कंट्रोल प्लस यू तो हमें ऑप्शन में दिया ही नहीं गया है। मतलब एक्सेल में अंडरलाइन करने के लिए कंट्रोल प्लस यू तो शॉर्टकट की है, लेकिन उसके अलावा भी कोई शॉर्टकट की है जो कि हमें बतानी है। यहां पर आपको एक साथ चार पांच क्वेश्चन तैयार करने हैं। एक्सेल में जब आप किसी टेक्स्ट को अंडरलाइन करना चाहते हैं तो आप कंट्रोल प्लस यू का तो यूज कर सकते हैं, साथ ही साथ आप कंट्रोल प्लस फोर का भी यूज कर सकते हैं। कंट्रोल प्लस फोर से भी हम टेक्स्ट को अंडरलाइन कर सकते हैं। इसी प्रकार से यदि आपको टेक्स्ट को इटैलिक करना होता है तो आप कंट्रोल प्लस आई का यूज करते हैं। कंट्रोल प्लस आई से हम टेक्स्ट को इटैलिक कर सकते हैं, लेकिन एक्सेल में कंट्रोल प्लस थ्री से भी टेक्स्ट इटैलिक हो जाता है। इसी प्रकार से बोल्ड करने के लिए आप कंट्रोल प्लस बी का उपयोग करते हैं, कंट्रोल प्लस बी, लेकिन एक्सेल में कंट्रोल प्लस टू से भी हम टेक्स्ट को बोल्ड कर सकते हैं। और जो कंट्रोल प्लस वन है यह फॉर्मेट सेल का डायलॉग बॉक्स ओपन करने की शॉर्टकट की है। फॉर्मेट सेल्स का डायलॉग बॉक्स ओपन करने के लिए कंट्रोल प्लस वन का उपयोग किया जाता है। और यदि आप कंट्रोल के साथ फाइव को प्रेस करेंगे तो जिस सेल को आपने सेलेक्ट किया है उसका कंटेंट स्ट्राइक थ्रू हो जाता है। स्ट्राइक थ्रू की शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस फाइव। मतलब एक्सेल में यदि हम कंट्रोल प्लस वन प्रेस करेंगे तो फॉर्मेट सेल का डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। कंट्रोल टू से हम टेक्स्ट को बोल्ड कर सकते हैं और कंट्रोल बी से भी कर सकते हैं। कंट्रोल प्लस थ्री से हम टेक्स्ट को इटैलिक कर सकते हैं, कंट्रोल प्लस आई से भी कर सकते हैं, कंट्रोल प्लस यू से या कंट्रोल प्लस फोर से अंडरलाइन कर सकते हैं और कंट्रोल प्लस फाइव से स्ट्राइक थ्रू कर सकते हैं। तो यहां पर हमने एक साथ कई क्वेश्चन तैयार करे। इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अब हम इन सभी शॉर्टकट की को एक्सेल पर प्रैक्टिकली समझने वाले हैं। तो चलते हैं एमएस एक्सेल पर। यदि हम एमएस एक्सेल में कंट्रोल प्लस वन को प्रेस करें तो फॉर्मेट सेल्स का डायलॉग बॉक्स ओपन होता है, फॉर्मेट सेल्स। यदि हम कंट्रोल प्लस टू को प्रेस करें तो टेक्स्ट हमारा सेल का कंटेंट जो भी है डेटा वह बोल्ड हो जाता है। कंट्रोल प्लस थ्री से इटैलिक हो जाता है, कंट्रोल प्लस फोर से अंडरलाइन हो जाता है और कंट्रोल प्लस फाइव से स्ट्राइक थ्रू हो जाता है। तो यहां पर हमने एक साथ चार पांच क्वेश्चन तैयार करे। इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर डी। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, पेंटियम वर्ड किससे संबंधित है? पेंटियम वर्ड किससे संबंधित है? हमें एक वर्ड दिया गया है पेंटियम और हमसे पूछा गया है यह किससे संबंधित है, मॉनिटर से, रैम से, माइक्रो प्रोसेसर से या कीबोर्ड से। पेंटियम वर्ड या पेंटियम शब्द माइक्रो प्रोसेसर से रिलेटेड है। माइक्रो प्रोसेसर जो पेंटियम है, पेंटियम सीरीज के माइक्रो प्रोसेसर होते हैं जो कि इंटेल कंपनी के द्वारा बनाए जाते हैं। पेंटियम माइक्रो प्रोसेसर से रिलेटेड है। प्रोसेसर जो कि Computer सिस्टम का ब्रेन होता है, जिसे हम सीपीयू भी कहते हैं, पेंटियम माइक्रो प्रोसेसर का टाइप है जो कि इंटेल कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। और अब core I three, core I five, core I seven यह सीरीज के माइक्रो प्रोसेसर बनाए जा रहे हैं। तो पेंटियम वर्ड माइक्रो प्रोसेसर से संबंधित है और रिसेंट टाइम पर, करंट टाइम पर core I three, core I five, core I seven इस सीरीज के माइक्रो प्रोसेसर बनाए जा रहे हैं। दो कंपनियां माइक्रो प्रोसेसर को बनाती हैं, एक तो है हमारी इंटेल कंपनी और दूसरी होती है एएमडी। इंटेल और एएमडी, इंटेल और एएमडी कंपनी के द्वारा माइक्रो प्रोसेसर बनाए जाते हैं। माइक्रो प्रोसेसर का आविष्कार, इन्वेंशन इंटेल कंपनी के द्वारा किया गया है। माइक्रो प्रोसेसर का इन्वेंशन या आविष्कार इंटेल कंपनी के द्वारा किया गया है। इंटेल कंपनी ने 1971 में पहला माइक्रो प्रोसेसर बनाया था जिसका नाम था इंटेल 4004। इंटेल 4004 पहला माइक्रो प्रोसेसर है जो कि इंटेल कंपनी के द्वारा बनाया गया है सन 1971 में। तो यहां पर हमने प्रोसेसर से संबंधित कई प्रकार के क्वेश्चन समझे। पेंटियम वर्ड किससे संबंधित है? माइक्रो प्रोसेसर से। माइक्रो प्रोसेसर का आविष्कार किस कंपनी ने किया है? इंटेल ने। पहला माइक्रो प्रोसेसर कब बनाया गया था? 1971 में। किस नाम से बनाया गया था? इंटेल 4004। आपको एक और क्वेश्चन तैयार करना है, एएमडी का फुल फॉर्म क्या होता है? एएमडी का फुल फॉर्म होता है एडवांस्ड माइक्रो डिवाइसेस। तो इस क्वेश्चन के साथ हमने कई क्वेश्चन समझे। इस क्वेश्चन का आंसर है option number C, micro processor. Pentium word micro processor से संबंधित होता है। तो आज की वीडियो में हमने CPCT exam के लिए और सभी प्रकार के कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए 20 इंपोर्टेंट क्वेश्चंस को समझा है। जब हम एक क्वेश्चन को समझते हैं तो उससे संबंधित हमें कुछ और क्वेश्चन भी तैयार करने मिल जाते हैं। आप इन सभी क्वेश्चंस को पढ़ें, समझें। यदि आपका कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछें। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।